भारत को एक विकसित देश बनाने के लिए महिलाओं की अधिकतम भागीदारी की जरूरत है। आर्थिक आत्मनिर्भरता महिलाओं को सशक्त बनाने का एक प्रभावी तरीका है। आर्थिक और सामाजिक आत्मनिर्भरता एक दूसरे के पूरक हैं। मध्य प्रदेश में महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में शिवराज सरकार प्रभावी योगदान दे रही है। इसी सोच के साथ मध्य प्रदेश में लाड़ली बहना योजना लॉन्च की गई। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा 15 मार्च 2023 को यह योजना लॉन्च की गई। इस योजना के तहत राज्य के अंतर्गत आने वाली पात्र महिलाओं को प्रतिमाह एक हज़ार रुपये की राशि सीधे उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएगी। हमारे देश में गरीब जनता के उत्थान के लिए केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों द्वारा समय समय पर नई नई योजनाएँ लाई जाती हैं। इन योजनाओं से लोगों को सशक्त बनाने को लेकर काम किया जाता है। इसी क्रम में महिलाओं के लिए भी लाड़ली बहना योजना लॉन्च की गई। इस योजना केवल मध्य प्रदेश राज्य के लिए ही लॉन्च की गई है। इस योजना को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा 13 मार्च 2023 को शुरू किया गया। ऐसी महिलाएँ जो इस योजना के बारे में पात्रता, इस योजना के लाभ और इस योजना से जुड़ी जानकारी जानना चाहती हैं, वो हमारी वीडियो अवश्य रूप से देखें। लाड़ली बहना योजना का शुभारंभ इसी मार्च 15 मार्च को मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा किया गया। इस योजना के तहत महिलाओं को प्रतिवर्ष बारह हज़ार रुपये यानी कि महीने में एक हज़ार रुपये सीधे उनके अकाउंट में भेजने का प्रावधान है। इस योजना के लिए राज्य सरकार के द्वारा साठ हज़ार करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान भी किया गया है। हम आपको बता दें, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा यह भी कहा गया है कि ये राशि बढ़कर तीन हज़ार रुपये प्रति माह भी की जाएगी। अब हम आपको ये बता दें, इस योजना का लाभ केवल मध्य प्रदेश राज्य की महिलाओं को ही मिलेगा। इसमें सामान्य, ओबीसी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, परित्यक्ता या विधवा महिलाएँ भाग ले सकती हैं, बशर्ते उनके लिए पात्रता होना जरूरी है। ऐसी महिलाएँ जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, ऐसी महिलाएँ जिनके पास पाँच एकड़ से कम जमीन है, वे महिलाएँ जिनकी वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है, या ऐसी महिलाएँ जिनकी उम्र 21 से 60 वर्ष के बीच होना चाहिए, वो महिलाएँ इस योजना का फायदा ले सकती हैं। मध्य प्रदेश में महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अनूठी पहल, मुख्यमंत्री लाड़ली बहना योजना।
हमारी और भी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाली बेल आइकन को दबाएँ ताकि हर खबर सबसे पहले आप तक पहुँच सके। खबरों में अभी इतना ही। आप बने रहिए sehore Live 24 के साथ।